बच्चों, अभी हमने घूर्णी गति से जुड़े हुए बहुत सारी भौतिक राशियों की परिभाषाएं पढ़ी, उनके सूत्र देखे। इनमें से बहुत सारी भौतिक राशियां एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। तो चलिए इन राशियों में संबंध स्थापित करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं बल आघूर्ण और जड़त्व आघूर्ण में क्या संबंध है। बच्चों, न्यूटन के गति के दूसरे नियम से हम जानते हैं बल बराबर होता है द्रव्यमान इंटू त्वरण। यदि किसी m द्रव्यमान के पिंड पर F बल आरोपित किया जाता है तो वह उसमें उसके वेग में परिवर्तन कर सकता है या यूं कहे उसमें त्वरण उत्पन्न कर सकता है। और इसी आधार पर हम देते हैं formula F equal to M into A। और हम जानते हैं कि यदि वस्तु घूर्णी गति कर रही हो तो उसमें हम बल न लगा के बल आघूर्ण का प्रयोग करते हैं। मान लीजिए वस्तु घूर्णी गति कर रही है और उसमें अल्फा कोणीय त्वरण उत्पन्न हो रहा है। हम जानते हैं रेखीय त्वरण और कोणीय त्वरण में क्या संबंध है, A बराबर अल्फा आर। तो अब हम जो सूत्र रेखीय गति के लिए देखे थे उसके आधार पर हम कोणीय गति के लिए सूत्र ज्ञात करेंगे, यानी कि जड़त्व आघूर्ण और बल आघूर्ण में संबंध ज्ञात करने वाले हैं। तो हम ए के स्थान पर लिखेंगे अल्फा आर, तो इस प्रकार बल बराबर हो जाएगा एम अल्फा आर। और हम घूर्णी गति करवा रहे हैं तो वहाँ पे बल के जगह बल आघूर्ण की आवश्यकता होती है, तो हम लिखते हैं टाउ बराबर एफ इंटू आर, जहाँ एफ वस्तु पे लगाया गया बल है और आर उसकी घूर्णन अक्ष से दूरी होती है। तो इस प्रकार टाउ बराबर हो जाएगा m alpha R into R, या यूं कहे तो टाउ बराबर हो जाएगा एम अल्फा आर स्क्वायर। ये तो हमने एक कण की बात की, लेकिन वस्तु में तो ऐसे ही एन कण होंगे। यदि हम सभी कणों की बात करें तो ये जो बल आघूर्ण होगा वो सभी कणों के बल आघूर्ण का योग होगा। तो हम लिखेंगे टाउ बराबर alpha M one R one square plus alpha M two R two square plus alpha M three R three square. इस प्रकार ये सभी कणों का योग होगा। यहाँ पर अल्फा सभी टर्म में कॉमन है, हम कॉमन ले लेते हैं तो हमें मिलेगा अल्फा ब्रैकेट के अंदर M one R one square plus M two R two square इस प्रकार। और ये सभी का जब हम योग ले रहे हैं तो हम इसे समेशन चिन्ह द्वारा दर्शा सकते हैं। हम लिखेंगे टाउ बराबर alpha summation of M I R I square, जहां आई का मान एक से लेकर एन तक वेरी कर रहा है। और ये राशि होती है जड़त्व आघूर्ण, जिसे हम आई से प्रदर्शित करते हैं। तो हम लिखेंगे टाउ बराबर अल्फा आई, और ये संबंध है बल आघूर्ण और जड़त्व आघूर्ण में। और इस सूत्र से स्पष्ट है कि जिस वस्तु का जड़त्व आघूर्ण जितना अधिक होगा उसमें घूर्णी गति उत्पन्न करने के लिए उतने ही अधिक बल आघूर्ण की आवश्यकता होगी।
अब हम किसी वस्तु के कोणीय संवेग और उसके जड़त्व आघूर्ण में संबंध स्थापित करते हैं। बच्चों, किसी वस्तु का रेखीय वेग उसके द्रव्यमान और वेग का गुणनफल होता है और हम लिख सकते हैं P बराबर m into we. और हम यह भी जानते हैं रेखीय वेग और कोणीय वेग में संबंध होता है v बराबर r omega. इसलिए हम किसी वस्तु का रेखीय संवेग लिख सकते हैं P बराबर m r omega. इससे पहले हमने बच्चों कोणीय संवेग और रेखीय संवेग में भी संबंध देखा था। कोणीय संवेग बराबर होता है रेखीय संवेग इंटू घूर्णन अक्ष से दूरी। मान लीजिए घूर्णन अक्ष से दूरी r है तो हम लिखते हैं L बराबर m r omega into r, या फिर लिखेंगे m r square omega. ये एक कण के लिए। मान लीजिए किसी पिंड में निकाय में n कण है और n कण के लिए हम कोणीय संवेग निकालें तो ये पूरे कण के कोणीय संवेग का योग होगा। तो हम लिखेंगे L बराबर m one R one square omega plus m two R two square omega और सभी कणों को इस प्रकार हम योग करते जाएंगे। बच्चों यहाँ पर ओमेगा कोणीय वेग है और यहाँ पर वस्तु यदि घूर्णी गति कर रही है तो वो नियत कोणीय वेग से गति कर रही है, इसलिए यहाँ पर हम ओमेगा वन ओमेगा टू हर कण के लिए अलग-अलग नहीं लिखेंगे, क्योंकि सारे कण जो एक पिंड में घूर्णी गति कर रहे हैं वो एक नियत कोणीय वेग से ही घूर्णी गति करेंगे। और इस प्रकार हम देखें तो L बराबर हो जाएगा ओमेगा सब में से कॉमन है, कॉमन ले लेंगे तो ये जगह m one R one square plus m two R two square और सबका समेशन आगे हम देखेंगे ऐड करते जा रहे हैं, तो इसके स्थान पर हम समेशन चिन्ह का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो L बराबर हो जाएगा omega summation of m I R I square, जहाँ से जहाँ पर आई का मान वन से लेकर एन तक वेरी कर रहा होगा और ये टर्म जड़त्व आघूर्ण को रिप्रेजेंट करता है। तो इस तरह से हम देखें L बराबर होता है आई ओमेगा और सदिश रूप में देखें तो वेक्टर L बराबर I into vector omega और ये संबंध है कोणीय संवेग और जड़त्व आघूर्ण में। और इस सूत्र से ये स्पष्ट है कि किसी भी वस्तु का कोणीय संवेग उसके जड़त्व आघूर्ण के समानुपाती है। जड़त्व आघूर्ण अधिक होगा तो उसका कोणीय संवेग भी अधिक होगा। तो चलो बच्चों इसी सूत्र पर आधारित एक आंकिक प्रश्न बनाते हैं।
किसी अक्ष के परितः घूमते हुए एक पिंड का जड़त्व आघूर्ण five into ten to the power minus five kilogram metre square है। उसमें चार रेडियन प्रति सेकंड स्क्वायर का त्वरण उत्पन्न करने के लिए आवश्यक बल आघूर्ण की गणना कीजिए। इस प्रश्न में दिया गया है I बराबर five into ten to the power minus five kilogram metre square और कोणीय त्वरण अल्फा बराबर फोर रेडियन प्रति सेकंड स्क्वायर।
यहाँ पर हम सूत्र लगाएँगे tau equal to I alpha और सूत्र में मान रखने पर हमें मिलेगा five into ten to the power minus five into four और इसे जब हम हल करेंगे तो हमें मिलेगा tau equal to two into ten to the power minus four newton metre. और इस प्रकार हम बल आघूर्ण का मान ज्ञात कर सकते हैं। किसी अक्ष के परितः एक पिंड का जड़त्व आघूर्ण 0.5 किलोग्राम मीटर स्क्वायर है। वह प्रति सेकंड अक्ष के परितः 10 परिभ्रमण करता है। पिंड का कोणीय संवेग कितना होगा? I बराबर यहाँ पर दिया गया है 0.5 किलोग्राम मीटर स्क्वायर। घूर्णन फ्रीक्वेंसी यहाँ पर दी गई है 10 परिभ्रमण प्रति सेकंड। बच्चों, हम यहाँ पर मात्रक देख के किसी भी भौतिक राशि का अंदाजा लगा सकते हैं। यहाँ पर परिभ्रमण प्रति सेकंड में दिया गया है, मतलब ये number of cycles per second बता रहा है और number of cycle per second किसी भी घूमती हुई वस्तु की फ्रीक्वेंसी होती है, इसलिए इसे हम फ्रीक्वेंसी मानते हुए न्यू बराबर लिखेंगे 10 परिभ्रमण प्रति सेकंड। और सूत्र अनुसार L बराबर आई ओमेगा होता है, तो हम लिखेंगे L बराबर I into two pi nu, जहां ओमेगा बराबर टू पाई न्यू होता है। तो इस सूत्र में मान रखने पर हमें मिलेगा L equal to zero point five into two into three point one four into ten और सबको सॉल्व करने पर हमें मिलेगा L equal to thirty one point four kilogram metre प्रति सेकेंड। इस तरह हम इस पिंड का कोणीय संवेग ज्ञात कर सकते हैं।
अब हम कोणीय संवेग और घूर्णन गतिज ऊर्जा में संबंध स्थापित करेंगे। किसी भी घूर्णी गति करते हुए वस्तु की घूर्णन गतिज ऊर्जा को हम इस सूत्र द्वारा दर्शाते हैं, E के बराबर one by two I omega square, जहाँ ई जड़त्व आघूर्ण है और ओमेगा कोणीय वेग है। इस सूत्र में ओमेगा स्क्वायर को मैं ओमेगा इंटू ओमेगा लिख सकती हूँ, तो ई के बराबर होगा one by two I omega into omega. और अभी हमने सूत्र से देखा कि जड़त्व आघूर्ण और कोणीय वेग का गुणनफल कोणीय संवेग के बराबर होता है, तो मैं इसे L से दर्शा सकती हूँ। तो यहाँ से ये सूत्र बन जाएगा ई के बराबर L into omega upon two. और इसे आगे सिंप्लीफाई करें तो L बराबर हो जाएगा टू ई के अपॉन ओमेगा। और ये संबंध है कोणीय संवेग और घूर्णी गतिज ऊर्जा में। इस प्रकार हम देखें तो कोणीय संवेग घूर्णी गतिज ऊर्जा और कोणीय वेग के अनुपात का दुगना होता है। इस सूत्र को हम दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं। हमने देखा घूर्णी गतिज ऊर्जा E के बराबर होती है one by two I omega square.
अब इन दोनों पक्षों में मैं टू आई से गुणा कर दूं तो ये हो जाएगा टू आई ई के बराबर आई स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर, और इसे हम एक ब्रैकेट में लिख सकते हैं आई ओमेगा का होल स्क्वायर, और हम जानते हैं आई इंटू ओमेगा बराबर एल होता है, तो टू आई ई के बराबर हो जाएगा एल स्क्वायर, और यहाँ से घूर्णी गतिज ऊर्जा ई के बराबर होगी L square upon two I. तो यहाँ पर हमने सूत्र को अलग ढंग से लिखा है। यहाँ पर एक ही सूत्र को अलग-अलग लिखने का सिर्फ यही मकसद है कि जब आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चंस दिए जाएं तो आप अलग-अलग सूत्रों की सहायता से उनको हल कर सकें। अब हम घूर्णी गति करते हुए किसी वस्तु के लिए कोणीय संवेग संरक्षण के नियम को देखते हैं। बच्चों, हम सबसे पहले रेखीय संवेग संरक्षण के बारे में पढ़ते हैं। हमने न्यूटन की गति के दूसरे नियम से जाना था कि जब हम किसी वस्तु पर बल लगाते हैं तो उसके संवेग में परिवर्तन होता है, इसलिए तो हम कहते हैं संवेग परिवर्तन की दर उसके पर आरोपित बल के समानुपाती होती है। अब रेखीय संवेग संरक्षण का नियम क्या कहता है कि यदि वस्तु पर कोई बल लगाया ही ना जाए बाहर से, उस समय उसका रेखीय संवेग संरक्षित रहता है। इसी प्रकार कोणीय संवेग संरक्षण का नियम भी यही कहता है, यदि वस्तु पर कोई बल आघूर्ण ना लगाया जाए तो उसका कोणीय संवेग संरक्षित रहता है। हमने बच्चों संबंध देखा था कोणीय संवेग और बल आघूर्ण में। इस संबंध के अनुसार टाउ बराबर होता है D L upon D T. यदि बल आघूर्ण शून्य हो, कोई बल आघूर्ण ना लगाया जाए, उस कंडीशन में टाउ बराबर जीरो लिखेंगे, यानी कि D L upon D T बराबर भी जीरो लिखेंगे। और यहाँ हम देख रहे हैं किसी राशि का अवकलन शून्य है, इसका मतलब वो एक नियत राशि होगी। और इस तरीके से हम लिख सकते हैं L बराबर कांस्टेंट, यानी कि कोणीय संवेग यहाँ पर एक नियत राशि हो जाएगी यदि बाह्य बल आघूर्ण ना लगाया जाए। और यूं कहें बल आघूर्ण की अनुपस्थिति में किसी भी घूर्णी गति करते हुए वस्तु का कोणीय संवेग नियत होता है। और अभी हमने कोणीय संवेग का जड़त्व आघूर्ण के साथ संबंध देखा और इसके अनुसार L बराबर होता है I omega, तो इस आधार पर I omega भी नियत हो जाएगा। यानी किसी घूर्णी गति करते हुए वस्तु पर यदि बल आघूर्ण ना लगाया जाए, बल आघूर्ण का मान शून्य हो, तो उस समय जड़त्व आघूर्ण और कोणीय वेग का गुणनफल एक नियत राशि होती है। मान लीजिए किसी घूर्णी गति करते हुए वस्तु की पहली स्थिति में उसका जड़त्व आघूर्ण I one था और इसी स्थिति में उसका कोणीय वेग ओमेगा वन है, लेकिन स्थिति चेंज होने के पश्चात उसका जड़त्व आघूर्ण आई टू होता है और उसका कोणीय वेग ओमेगा टू। तो कोणीय संवेग संरक्षण के नियम के अनुसार I one omega one I two omega two के बराबर होगा। और इस प्रकार हमने कोणीय संवेग संरक्षण का गणितीय रूप देखा।
और हम बहुत सारे नियम के गणितीय रूप देख लेते हैं, उन्हें जान जाते हैं, उसको पूरा डिराइव कर लेते हैं, सूत्र भी याद हो जाता है हमें, लेकिन वो कैसे अप्लाई होते हैं हमारे दैनिक जीवन में वो हम नहीं समझ पाते हैं। और ये समझना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि फिज़िक्स हमारे डेली लाइफ से जुड़ा हुआ कॉन्सेप्ट है और जब उसको हम अपने दैनिक जीवन में अप्लाई नहीं करेंगे तो केवल सूत्र याद करने से उन चीज़ों का कोई महत्व नहीं रह जाता। तो इसीलिए इन कॉन्सेप्ट को समझने के लिए हम कुछ अपने आसपास के उदाहरण लेते हैं। जैसे कि मैंने अभी कहा कि कोणीय संवेग संरक्षित रहता है। इस कोणीय संवेग संरक्षण के नियम के अनुसार अब ये संरक्षित रहता है यानी कि नियत रहता है तो उसका क्या प्रभाव होगा, ये कैसे अपने दैनिक जीवन में एप्लीकेबल होगा। बच्चों, आपने नर्तकी को नाचते हुए देखा है, जब वो अपने दोनों हाथों को फैलाकर गोल घूमती है तो उसका कोणीय वेग कम रहता है, लेकिन अगर उसी समय वो अपने हाथों को अपने पास कर लेती है या नीचे ले आती है, उस समय हम देखते हैं उसकी उसकी स्पीड घूमने की बढ़ जाती है, या यूँ कहें उसका कोणीय वेग बढ़ जाता है। और ये क्या है? ये कोणीय संवेग संरक्षण के नियम पर आधारित है, क्योंकि अभी जब एक बार नर्तकी ने घूमना शुरू किया उसके बाद उस पर कोई भी बाह्य बल नहीं लग रहा है, लेकिन जब उसने अपने हाथों को फैलाया था तो उसका जड़त्व आघूर्ण का मान अधिक था। और हम देख रहे हैं कि I one omega one बराबर आई टू ओमेगा टू होगा। इसका मतलब जड़त्व आघूर्ण और कोणीय वेग का गुणनफल नियत होना है। अब पहली वाली स्थिति में जो आई और ओमेगा का गुणनफल है वो दूसरी वाली स्थिति में भी उतना ही रहना चाहिए। अब पहली वाली स्थिति में हम देख रहे हैं कि जड़त्व आघूर्ण का मान अधिक है। अब दूसरी वाली स्थिति में हम देखेंगे जब वो अपने हाथों को पास ले आती है, मतलब घूर्णन अक्ष से सारे द्रव्यमान पास पास हो गए, तो उस समय जड़त्व आघूर्ण का मान कम हो जाएगा। अब जड़त्व आघूर्ण का मान कम हो गया तो इस राशि को नियत रहने के लिए इसका कोणीय वेग अधिक होना चाहिए, और यही कारण है कि जब वो अपने हाथों को सिमट लेती है तो उसका कोणीय वेग बढ़ जाता है और वो कई बार चक्कर लगा लेती है। चलो इसी कॉन्सेप्ट को स्पष्ट करने के लिए हम एक और उदाहरण लेते हैं। मान लीजिए आप एक ऐसे टेबल पे खड़े हैं जो कि रोटेट हो सकता है। अब आप अपने दोनों हाथों में दो डंबल लीजिए और अपने दोनों हाथों को फैला लीजिए। अब आपके हाथ में दो डंबल हैं और अपने अपने हाथों को फैलाया है। इसका मतलब अब आप गोल गोल घूमेंगे तो मैक्सिमम द्रव्यमान इस गोल की परिधि पर होगा और गोल की परिधि पर मैक्सिमम द्रव्यमान होगा तो इस स्थिति में पूरे निकाय का जड़त्व आघूर्ण का मान अधिक हो जाएगा। अब आप घूमना शुरू किए, घुमाने के लिए एक बल आघूर्ण की आवश्यकता थी, आपने वो लगा दिया। अब इस निकाय पे कोई बल आघूर्ण नहीं लगा रहा है, आप रोटेट करना शुरू कर रहे हैं।
अब अब घूमते हुए अपने हाथों को अपने पास लें। अब देखेंगे कि आपकी घूर्णन जो स्पीड है वो और बढ़ जाएगी, यानी कि आपके हाथ समेटने से कोणीय वेग बढ़ जाता है। वो इसलिए क्योंकि पहली स्थिति में जब अपने हाथ फैलाए थे और दूसरी स्थिति जब अपने हाथों को सिकुड़ा था, दोनों स्थिति में आई और ओमेगा का गुणनफल नियत होना चाहिए। पहली स्थिति में जड़त्व आघूर्ण ज्यादा था तो उस स्थिति में कोणीय वेग कम होगा। दूसरी स्थिति में जब अपने हाथ सिमट लिए उस समय जड़त्व आघूर्ण का मान कम हो गया तो राशि को नियत रखने के लिए अब कोणीय वेग का मान बढ़ जाएगा और इस प्रकार आप बहुत ज्यादा तेजी से उस घूर्णन अक्ष के परितः रोटेट कर सकेंगे। और इस प्रकार हाथों को फैलाकर और सिकुड़कर हम अपने घूमने की स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। यदि आपने एक पत्थर को रस्सी से बांधा है और अपने हाथों से घुमा रहे हैं, उस समय पत्थर घूर्णी गति कर रहा है, मैक्सिमम द्रव्यमान किनारे पे ही इस वृत्त के, इस समय जड़त्व आघूर्ण का मान अधिक होगा और पत्थर घूम रहा है। अब अपने हाथों को आप रोक देते हैं, क्या होता है? पत्थर बड़ी तेजी से आपके हाथों में लपेटा जाता है। उस समय उसके घूमने की स्पीड बहुत बढ़ जाती है और वो तेजी से आपके हाथों की ओर लपेटा जाता है, क्योंकि जैसे ही आप अपने हाथों को रोकते हैं पत्थर धीरे-धीरे आपके हाथ के पास आता है और जैसे ही वो आपके हाथों के पास आना शुरू करेगा उस समय जड़त्व आघूर्ण का मान कम होगा और जड़त्व आघूर्ण का मान कम होने लगेगा तो उसका कोणीय वेग बढ़ जाएगा और इसीलिए वो बहुत तेजी से आपके हाथ के चारों ओर लपेटा जाता है। यदि आप ऐसे प्लेटफॉर्म में खड़े हैं जो कि गोल घूम सकता है, आप उस प्लेटफॉर्म के किनारे पे खड़े होइए और उसके बाद आप देखिए प्लेटफॉर्म के घूमने की गति वो स्लो होगी, लेकिन जैसे जैसे आप उस प्लेटफॉर्म में चलकर आते जाते हैं उसके केंद्र की ओर आप देखेंगे उस प्लेटफॉर्म की स्पीड धीरे-धीरे बढ़ते जाएगी, यानी उस प्लेटफॉर्म से जुड़ा हुआ कोणीय वेग बढ़ते जाएगा। यदि आप दूर जाएंगे वो धीरे गति करेगा और पास आएंगे आप तो वो तेजी से गति करने लगता है। बच्चों, आपने स्केटिंग देखा है? इसमें जो प्लेयर्स होते हैं ये बर्फ में आसानी से फिसल पाते हैं इनके स्पेशल शूज के कारण। और आप देखे होंगे जब वो कलाबाजी दिखाना चाहते हैं तो ये अपने बॉडी को सिकोड़ लेते हैं और उस बर्फ पे कई चक्कर लगाते हैं और जब अपने बॉडी को फैलाते हैं तो वो आराम से चक्कर लगाते हैं या फिर उसमें स्केट कर सकते हैं। लेकिन जैसे उनको अपनी गति बढ़ानी होती है, उनको राउंड राउंड लेना रहता है, तो वो अपने बॉडी को सिकोड़ लेते हैं, क्योंकि जब वो अपनी बॉडी को अपने पास समेट लेते हैं उस कंडीशन में उनका जड़त्व आघूर्ण कम हो जाता है, क्योंकि सारा द्रव्यमान उसके घूर्णन अक्ष के पास आ जाता है, इसलिए जड़त्व आघूर्ण का मान कम हो जाता है। और जब जड़त्व आघूर्ण का मान कम हो जाएगा तो उसका कोणीय वेग बढ़ जाएगा और वो बहुत तीव्र गति से चक्कर लगा सकेंगे।
वैसे ही आपने तैराक को भी देखा होगा, जब वो ऊपर से पानी में डाइविंग करते हैं और शरीर को पूरा फैला देते हैं, तब आप देखते हैं वो सीधे सीधे पानी में अंदर चले जाते हैं। लेकिन उनको यदि इस हवा में कलाबाजी दिखानी हो तो वो क्या करते हैं? यदि तैराक ऊपर से नीचे पानी में डाइविंग करते हैं और अपने हाथ और पैर को स्ट्रेट रखते हैं, फैला देते हैं, तो हम देखते हैं कि वो सीधे सीधे पानी के अंदर घुस जाते हैं। लेकिन उनको इस हवा में कलाबाजी दिखानी हो, यानी कि हवा में गोल गोल घूमना हो, कई टर्न्स लेने हो, तो वो अपने हाथ और पैर को अपनी ओर सिमट लेते हैं। जैसे वो अपने हाथ और पैर को अपनी ओर सिमटते हैं तो उनका सारा द्रव्यमान उनके घूर्णन अक्ष के समीप आ जाता है। इसके कारण उसका जड़त्व आघूर्ण कम हो जाता है और जब जड़त्व आघूर्ण का मान कम हो जाएगा तो उसका कोणीय वेग बढ़ जाता है। और इसलिए हम देखते हैं कि वो तीव्र गति से गोल गोल घूमते हुए पानी की तरफ आते हैं और जैसे ही वो पानी के समीप पहुंचते हैं वो अपने हाथ और पैर को खोल देते हैं और फिर वो आसानी से पानी के अंदर प्रवेश कर जाते हैं। तो इस प्रकार जब कोणीय वेग को बढ़ाना हो घूर्णी गति में तो जड़त्व आघूर्ण का मान कम होना चाहिए। और इस प्रकार हम केवल द्रव्यमान के वितरण में हेर फेर करके जड़त्व आघूर्ण के मान में भी परिवर्तन कर सकते हैं और इस प्रकार किसी भी घूमते हुए वस्तु के कोणीय वेग में परिवर्तन किया जा सकता है। अभी हमने घूर्णी गति से जुड़े हुए बहुत सारी राशियों के बारे में जाना, बहुत सारे कॉन्सेप्ट पढ़े, सूत्र देखा, जाना कि ये सदिश राशि है या अदिश राशि है। और जब भी मैं इन राशियों के बारे में चर्चा कर रही थी, मैं आपसे बार-बार कह रही थी कि आप इन्हें रेखीय गति से कंपेयर करते हुए पढ़ें, क्योंकि बेसिक कॉन्सेप्ट तो वही रहते हैं। और अगर हम रेखीय गति से कंपेयर करते हुए इन घूर्णी गति के राशियों का अध्ययन करें तो ये हमें आसानी से भी याद हो जाएंगे और हमें आसानी से समझ भी आ जाएगा। और इस पर आधारित जब हमें कोई आंकिक प्रश्न मिलेंगे तो हम इसे अच्छी तरह से अप्लाई कर पाएंगे। तो हम एक सारणी बनाते हैं जिसमें एक साइड हम रेखीय गति में जिन जिन राशियों का अध्ययन कर चुके हैं उसके आधार पर घूर्णी गति में जब उनकी चर्चा करते हैं तो उनका रूप किस प्रकार चेंज हो जाता है, लिखने में क्या फ़र्क आता है और किस तरीके से उसको डिनोट किया जाता है। तो आइए बच्चों, इस सारणी को हम देखते हैं।
इस सारणी में हम रेखीय गति से जुड़े हुए कुछ टर्म्स देखेंगे और साथ ही ये भी देखेंगे कि वो घूर्णी गति में किस प्रकार रिप्रेजेंट किए जाते हैं और इन दोनों में क्या संबंध है, ये भी हम इस सारणी में देखेंगे। सबसे पहला विस्थापन, जिसे रेखीय गति में हम x से दर्शाते हैं, जबकि कोणीय विस्थापन को हम थीटा से दर्शाते हैं। और कोणीय विस्थापन बराबर होता है रेखीय विस्थापन अपॉन दूरी। ये जो दूरी हमने ली है ये घूर्णन अक्ष से दूरी कहलाती है। या हम यूं कह सकते हैं कोई वस्तु यदि घूर्णी गति कर रहा है तो घूर्णन अक्ष से उसकी दूरी जितनी होगी उसे हम आर से दर्शाएंगे।
रेखीय गति में हम लिखते हैं रेखीय वेग, इसे v से दर्शाया जाता है, जबकि घूर्णी गति में हम कोणीय वेग लिखते हैं, इसे ओमेगा से दर्शाया जाता है और v बराबर ओमेगा r होता है। रेखीय वेग को हम dx upon D T लिखते हैं, जबकि कोणीय वेग को हम d theta upon D T लिखते हैं। रेखीय गति में रेखीय त्वरण a से दर्शाया जाता है, जबकि घूर्णी गति में कोणीय त्वरण अल्फा से दर्शाया जाता है, जहां a बराबर अल्फा r होता है। रेखीय त्वरण को हम dv upon D T से दर्शाते हैं, जबकि कोणीय त्वरण को हम d omega upon D T से दर्शाते हैं। रेखीय त्वरण समय के साथ साथ रेखीय वेग में परिवर्तन होता है, जबकि कोणीय त्वरण कोणीय वेग में समय के साथ साथ परिवर्तन होता है। रेखीय गति में हम द्रव्यमान को m से दर्शाते हैं और द्रव्यमान का संबंध किसी वस्तु के जड़त्व से होता है। वस्तु का द्रव्यमान जितना अधिक होगा उतना ही उसका जड़त्व भी होता है। इसीलिए हम घूर्णी गति में द्रव्यमान के स्थान पर जड़त्व आघूर्ण लिखते हैं। मतलब जिस संदर्भ में हम द्रव्यमान की बात करते हैं, घूर्णी गति में हम उसी संदर्भ में जड़त्व आघूर्ण की बात करते हैं और यह I से दर्शाया जाता है, जहां I बराबर एम आर स्क्वायर होता है। रेखीय गति में हम आरोपित बाह्य बल को F से दर्शाते हैं, जबकि घूर्णी गति में हम बल के स्थान पर बल आघूर्ण शब्द का इस्तेमाल करते हैं और इसे टाउ से दर्शाया जाता है, जहां टाउ बराबर आर क्रॉस एफ होता है। न्यूटन के गति के दूसरे नियम से F बराबर dp upon D T होता है, यानी कि रेखीय संवेग में परिवर्तन की दर। वहीं घूर्णी गति में टाउ बराबर dl upon D T होता है, यानी कोणीय संवेग में परिवर्तन की दर। रेखीय गति में बल को हम m इंटू ए लिखते हैं, यानी कि बल द्रव्यमान और त्वरण का गुणनफल के बराबर होता है, जबकि घूर्णी गति में हम बल आघूर्ण टाउ बराबर I into अल्फा लिखते हैं, जहां पर I जड़त्व आघूर्ण है और अल्फा कोणीय त्वरण होता है। रेखीय गति में रेखीय संवेग को हम P से दर्शाते हैं, जबकि घूर्णी गति में कोणीय संवेग को हम L से दर्शाते हैं और L बराबर R cross P होता है।
रेखीय संवेग द्रव्यमान और रेखीय वेग का गुणनफल होता है, जबकि कोणीय संवेग जड़त्व आघूर्ण और कोणीय वेग का गुणनफल होता है। रेखीय गति में गतिज ऊर्जा, मान लीजिए इसे हम ईटी से दर्शा रहे हैं, यानी कि ट्रांसलेशनल मोशन में काइनेटिक एनर्जी, इसे हम हाफ एम वी स्क्वायर से दर्शाते हैं, जबकि घूर्णन गतिज ऊर्जा ई आर से दर्शाई जाएगी, जहां आर रोटेशनल मोशन के लिए लिखा जाता है, ई आर मतलब रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी, इसे हम one by two I omega square से दर्शाएंगे। रेखीय गति के समीकरण देखेंगे और इसी के कोरस्पॉन्डिंग हम गति के समीकरण को घूर्णी गति के लिए भी लिखेंगे। पहला समीकरण v equal to U plus A T होता है, जहां v अंतिम वेग है, u आरंभिक वेग है, a एक समान त्वरण है और t समय अंतराल। तो घूर्णी गति में भी हम ऐसे ही लिखेंगे, ओमेगा बराबर omega zero plus alpha T, जहां ओमेगा अंतिम कोणीय वेग है, ओमेगा जीरो आरंभिक कोणीय वेग होता है, अल्फा एक समान कोणीय त्वरण है और टी समय अंतराल। रेखीय गति का दूसरा समीकरण, इसे हम लिखते हैं s is equal to U T plus half A T square, जहां s विस्थापन को प्रदर्शित करता है। इसी के कोरस्पॉन्डिंग यदि हम घूर्णी गति के लिए दूसरा समीकरण लिखें तो ये होगा थीटा बराबर omega zero T plus half alpha T square, जहां थीटा कोणीय विस्थापन है। रेखीय गति का तीसरा समीकरण v square equal to U square plus two A S, और घूर्णी गति में तीसरा समीकरण होगा ओमेगा स्क्वायर बराबर ओमेगा जीरो का square plus two alpha theta.
इस पूरे चैप्टर में मैंने आपको घूर्णी गति से जुड़े हुए कॉन्सेप्ट को रेखीय गति से कोरिलेट करके समझाने का प्रयास किया और इससे जुड़े भौतिक राशियों के हमने सूत्र देखे और मात्रक देखे। इनमें से कई राशियां सदिश थी और कई राशियां अदिश थी। अदिश राशियों को हम आसानी से समझ जाते हैं क्योंकि इसमें दिशा का महत्व नहीं होता, केवल हम सूत्र देखते हैं तो हमें इस कॉन्सेप्ट को समझने में आसानी हो जाती है। लेकिन हम जब सदिश राशि की बात करते हैं जिनमें दिशा होती है, तो इस दिशा के महत्व को समझने के लिए केवल सूत्र देखना काफी नहीं होता है। भले हम ये जान जाते हैं कि इसकी दिशा क्या होगी, लेकिन जब इसको हम डेली लाइफ में अप्लाई करते हैं या किसी एग्जाम्पल को सॉल्व करने के लिए इसका उपयोग करते हैं तो हम दिशा बताने में कंफ्यूज हो जाते हैं।
वैसे हमने जाना है कि यदि दो सदिशों के बीच में क्रॉस प्रोडक्ट होता है, यानी कि सदिश गुणन, तो उसका जो रिजल्टेंट होता है वो दोनों सदिशों के तल के लंबवत तल में होता है। इस चीज को हम आ, सूत्र के अनुसार या फिर कॉन्सेप्ट के अनुसार समझ चुके हैं, पर फिर भी जब किसी दो सदिशों के बीच के रिजल्टेंट सदिश के दिशा बताने की बात आती है तो हम वहां पर थोड़ी सी गलती कर सकते हैं। और इसी चीज को समझने के लिए मैं आपके सामने एक सरल उदाहरण लेती हूँ। इस सरल उदाहरण की सहायता से हम देखेंगे कि जो भी कॉन्सेप्ट अभी तक हमने पढ़े हैं उसको यहाँ पर किस तरीके से अप्लाई किया जा सकता है। बच्चों, हमने न्यूटन की गति के दूसरे नियम से ये जाना था कि F equal to D P upon D T होता है, यानी कि किसी वस्तु पर जब हम बल लगाते हैं तो वो उसके संवेग में परिवर्तन कर देता है। और यहाँ पर हम देखें तो बल और संवेग ये दोनों ही सदिश राशि है। अब बल लगा रहे हैं मतलब उसकी एक निश्चित दिशा होगी, उसके कारण उसके संवेग में परिवर्तन हो रहा है, तो यह संवेग किस दिशा में होगा? तो इस सूत्र के अनुसार हम देखें तो जो फोर्स की दिशा होगी वही संवेग की दिशा होगी, यानी कि फोर्स लगाने पर लीनियर मोमेंटम भी उसी डायरेक्शन में ही चेंज होगा। इसका उदाहरण हम लेते हैं। मान लीजिए हमारे सामने एक वस्तु है, इस पर हम फोर्स लगा रहे हैं, तो जिस डायरेक्शन में फोर्स लगाया जा रहा है उसी डायरेक्शन में इसका लीनियर मोमेंटम इंक्रीज होगा। फोर्स अधिक होगा, लीनियर मोमेंटम भी अधिक होगा। फोर्स कम होगा तो लीनियर मोमेंटम में चेंज भी कम होगा। तो इस प्रकार फोर्स और लीनियर मोमेंटम की डायरेक्शन सेम है। अब इसी कॉन्सेप्ट को हम घूर्णी गति में अप्लाई करते हैं। घूर्णी गति में हम फोर्स के जगह टॉर्क लगाते हैं, यानी कि बल के जगह बल आघूर्ण, और उसके कारण उसके एंगुलर मोमेंटम यानी कि कोणीय संवेग में परिवर्तन होता है। और इसलिए हम गति के दूसरे नियम के अनुसार लिखते हैं टाउ बराबर D L upon D T. और इस सूत्र से स्पष्ट है कि जो टाउ की डायरेक्शन होगी यानी कि बल आघूर्ण की दिशा होगी, उसी दिशा में ही कोणीय संवेग में परिवर्तन होगा, या यूं कहें कोणीय संवेग की दिशा भी वही होगी। अब यहां पर हमने एक पहिया लिया है, व्हील। इस व्हील में हम देखें तो इसका मैक्सिमम द्रव्यमान इसकी परिधि पर है, इसकी रिम पर है, यानी कि एक फ्लाई व्हील है, यानी कि गतिपालक पहिया। इस गतिपालक पहिए के बारे में ऑलरेडी चर्चा कर चुके हैं कि इस गतिपालक पहिए में पूरा द्रव्यमान इसके रिंग में कॉन्सेंट्रेट होने के कारण इसका जड़त्व आघूर्ण अधिक होता है, और इसीलिए जब इसे घुमाया जाता है, यानी कि इस पे जब बल आघूर्ण लगाया जाता है, तो वो एक समान कोणीय वेग से गति करने लगता है, या यूं कहे कि इसकी गतिज ऊर्जा नियत रहती है। अब हम इस व्हील में घूर्णी गति उत्पन्न करते हैं। घूर्णी गति उत्पन्न करने के लिए इसमें हमें बल आघूर्ण लगाना होगा।
इस पहिए में कुछ इस प्रकार अरेंजमेंट है कि बीच में आप देखें इसके सेंटर में जहाँ स्पोक सारे जुड़े हैं, हम एक सपोर्ट दे सकते हैं ताकि इस पहिए को बैलेंस कर सकें। फिलहाल हम इस पहिए को इस डायरेक्शन में घुमाते हैं। यदि मैं इस पहिए को इस डायरेक्शन में खींचने का प्रयास कर रही हूँ, यानी कि बल की दिशा नीचे की ओर है और, अ, इसके घूर्णन अक्ष से इस बल की दूरी, ये स्पोक की लंबाई है यानी कि आर, तो ये क्रिएट करेगा टॉर्क यानी कि बल आघूर्ण। अब इस बल आघूर्ण की दिशा क्या होगी? तो इस बल आघूर्ण की दिशा कुछ इस प्रकार होगी कि इस आर और एफ ये दोनों के तल के लंबवत हो। उसका डायरेक्शन निकालने के लिए हम अपने राइट हैंड के अंगूठे के नियम का इस्तेमाल करेंगे। मैं अपनी उंगलियों को यदि आर से एफ की तरफ कर्ल करूं तो बल आघूर्ण की दिशा अंगूठे की दिशा द्वारा बताई जाएगी, यानी कि इस कंडीशन में जो टॉर्क होगा वो इस बोर्ड के लंबवत सामने की ओर होगा, मतलब आपकी ओर आ रहा होगा। तो टाउ इस डायरेक्शन में है तो सूत्र अनुसार एंगुलर मोमेंटम की भी डायरेक्शन यही होगी और ये इसके केंद्र पर एप्लीकेबल होगा। और यहाँ से ये क्लियर है कि जब इस चक्के को घुमाया जाएगा तो इसके एंगुलर मोमेंटम का डायरेक्शन भी इस बोर्ड के लंबवत सामने की ओर होगा। जैसे ही हम टॉर्क के मान को बढ़ाते जाते हैं, बल आघूर्ण बढ़ाते जाते हैं, तो एंगुलर मोमेंटम का मान भी बढ़ते जाता है और ये इस बोर्ड के लंबवत अपवर्ड सामने की ओर बढ़ता ही जाएगा और इसी कारण ये चक्का लगातार घूमते रहेगा। तो इस प्रकार हमने देखा कि जब हम चक्के को घुमा रहे हैं यानी कि घूर्णी गति उत्पन्न कर रहे हैं तो उसके एंगुलर मोमेंटम का डायरेक्शन उस चक्के के घूर्णन अक्ष के समांतर है। और इस केस में जब हम इसको इस प्रकार एंटी क्लॉकवाइज घुमा रहे हैं तो ये बोर्ड के लंबवत सामने की ओर है। अगर हम क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो इसका डायरेक्शन चेंज हो जाएगा, बोर्ड के लंबवत ही रहेगा पर ये अंदर की ओर होगा। अब मान लीजिए हमने कुछ इस प्रकार व्यवस्था की है कि इस पहिए को एक साइड से हमने रस्सी के जरिए लटका दिया है, सिर्फ एक साइड से सपोर्ट मिल रहा है, दूसरे साइड से यहाँ पर कोई सपोर्ट नहीं है। फिलहाल इस चक्के को मैंने पकड़ कर रखा है, लेकिन जैसे ही मैं सपोर्ट को हटाऊंगी, अपने हाथ को हटाऊंगी, तो यहाँ पर दो बल कार्य करेंगे। एक तो रस्सी पे लगने वाला बल ऊपर की ओर होगा, दूसरा गुरुत्वाकर्षण बल जिसके कारण ये पहिया नीचे की ओर जाएगा, यानी कि बल नीचे की ओर काम करेगा। यहाँ पर हम देख रहे हैं दो बल अपोजिट डायरेक्शन में हैं जिनकी क्रिया रेखा अलग-अलग है। और ये जो लंबाई दिख रही है इस पहिए में, जो हमने इसके सेंटर से सपोर्ट लगाया है, ये दोनों बलों के बीच का डिस्टेंस है।
और यही दो बल इसमें टॉर्क उत्पन्न करेंगे, यानी कि बल आघूर्ण लाएँगे। यहाँ पर टाउ की दिशा क्या होगी? टाउ बराबर होता है डी क्रॉस एफ। तो ये डी है, मतलब इस सेंटर से जो सपोर्ट दिया है वो डी है, दोनों बलों के बीच की लंबवत दूरी, और कोई भी एक बल का मान ले लेते हैं। तो टॉर्क की दिशा क्या होगी? यहाँ पर भी हम टॉर्क की दिशा निकालने के लिए एक बल से दूसरे बल की ओर मुड़ते हैं। मान लीजिए इस बल में डायरेक्शन अपवर्ड है, दूसरे बल का डायरेक्शन डाउनवर्ड है। हम अपने फिंगर्स को इस प्रकार कर्ल करेंगे तो यहाँ पर भी टाउ की डायरेक्शन सामने की ओर होगी। तो ये क्लियर हो गया कि टाउ इस चक्के पर आप देख रहे हो डिस्टेंस डी और एफ दोनों के लंबवत होगा, और इस कंडीशन में यदि मैं टाउ की डायरेक्शन निकालूं तो इस चक्के पर ही होगी और लंबवत होगी। लेकिन जब हम घुमा रहे थे तो उसके सेंटर में था और सेंटर से लंबवत था। अब इसको और क्लियर करते हैं हम। हमने देखा कि टाउ बराबर D L upon D T होता है, यानी कि एंगुलर मोमेंटम टाउ की दिशा में ही जाने का प्रयास करेगा, यानी कि बल आघूर्ण जिस दिशा में होगा एंगुलर मोमेंटम भी उसी दिशा में ही चेंज होगा, या दोनों की दिशा एक होगी, हम यूँ कह सकते हैं। अब देखते हैं इस चक्के को हम, अ, घुमाएँगे और साथ-साथ इसे सपोर्ट भी हटा देंगे ताकि इसे टॉर्क भी मिले इस पृथ्वी से लगने वाले गुरुत्वाकर्षण बल के कारण, और साथ में रस्सी में, अ, जो टेंशन है उसके बल के कारण इसको एक टॉर्क मिले, और साथ-साथ घुमाने के कारण भी इसमें जो एंगुलर मोमेंटम हो रहा है वो भी प्रोड्यूस हो। इस कंडीशन में ये चक्का कैसे रोटेट करेगा? जब ये रोटेट नहीं कर रहा था, इसको हम छोड़ देंगे तो ये इस प्रकार नीचे की ओर गिर जाएगा क्योंकि गुरुत्वाकर्षण नीचे काम कर रहा है। लेकिन अब घुमा के देखते हैं, घुमाने से अभी हमने जाना कि इसका जो एंगुलर मोमेंटम है वो इसको घुमाते ही रहेगा लगातार। एक बार हमने घुमा दिया, उसके बाद हमने टॉर्क हटा दिया, और हम ये भी जान रहे थे कि जब टॉर्क हटा देते हैं तो एंगुलर मोमेंटम कंजर्व रहता है, मतलब वो उसी एंगुलर, अ, वेलोसिटी से घूमते ही रहना चाहिए। अब देखते हैं कि इस चक्के पे क्या फर्क पड़ता है जब ये घूम भी रहा है और इसे सपोर्ट भी हटा दिया जाए। ये देखिए, ये एग्जैक्टली वैसा ही हुआ जैसे हमने थ्योरी में कैलकुलेट किया। ये घूम तो रहा है अपने अक्ष पे, साथ-साथ ये रोटेट कर रहा है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि टॉर्क की डायरेक्शन सामने थी, एंगुलर मोमेंटम इस डायरेक्शन में था। अब टॉर्क एंगुलर मोमेंटम को अपने डायरेक्शन में लेकर जाने का प्रयास करेगा और इसीलिए चक्का टॉर्क के डायरेक्शन में ही धीरे-धीरे रोटेट होगा। और इस प्रकार जैसा हमने थ्योरी में सोचा था वैसे ही यहाँ पर टॉर्क की दिशा थी, एंगुलर मोमेंटम की दिशा थी। एंगुलर मोमेंटम लगातार टॉर्क को चेस कर रहा है, उसके पीछे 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 बढ़ने का प्रयास कर रहा है और इस प्रकार ये चक्का एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रहा है।
इस प्रकार हमने थ्योरी को इस उदाहरण से समझने का प्रयास किया। इस थ्योरी को आप अप्लाई भी करते हैं। आपने देखा होगा जब आप साइकिल चलाते हैं, जब तक साइकिल का पहिया चलता रहता है आप गिरते नहीं हैं, आराम से गति कर पाते हैं। लेकिन जैसे ही साइकिल का पहिया रुक जाता है तो आपको अपने पैर नीचे करने की जरूरत पड़ती है, आप गिर जाते हैं। क्योंकि जब साइकिल का पहिया रुक जाएगा वहां पे गुरुत्वाकर्षण बल काम करेगा जो कि नीचे की ओर खींचेगा। लेकिन आप जब तक चलाते रहेंगे, पैडल मारते रहेंगे, व्हील घूमता रहेगा, उसको एंगुलर मोमेंटम मिलता रहेगा और वो लगातार जिस एंगुलर वेलोसिटी से चल रहा है उस वेलोसिटी से चलने का प्रयास करेगा और आप गिरेंगे नहीं। और आपने देखा होगा कभी आप गिरते भी रहते हैं तो आप हैंडल को इस तरह का आगे पीछे करते हैं और उतना करने से भी आप संभल जाते हैं, नहीं गिरते। क्योंकि जब आप हैंडल को पकड़ते हैं, आप देखोगे कि हैंडल से जो आने वाली पाइप है वो चक्के के बीच से गुजरने वाले पाइप से ही जुड़ी हुई है। तो जब आप हैंडल को आगे पीछे करते हैं, यानी कि आप चक्के को टॉर्क देते हैं, आप किसी भी डायरेक्शन में कर रहे हैं तो आप टॉर्क दे रहे हैं और आप टॉर्क देंगे तो एंगुलर मोमेंटम टॉर्क के डायरेक्शन में ही काम करेगा और इसलिए साइकिल जरूर लहराती है लेकिन आपको गिरने से बचा लेती है। तो इस प्रकार हमने दिशा को ध्यान में रखते हुए सारे कॉन्सेप्ट को समझने का प्रयास किया और इस प्रकार उस उदाहरण को हमने अपने डेली लाइफ एग्जाम्पल से भी जोड़ा। तो आप भी इस चैप्टर के सारे कॉन्सेप्ट को जिसमें कि डायरेक्शंस दिए गए हैं, यदि अपने डेली लाइफ से जोड़ते हैं तो डायरेक्शंस को ज़रूर ध्यान दें कि ये सदिश राशि किस डायरेक्शन में काम कर रही है और इसके वजह से इसमें क्या परिवर्तन हो रहा है।